Hi, this is Gitanjali. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एमपी लैंड रेवेन्यू का क्वेश्चन जो कि एमपी जुडिशियल सर्विसेज में 2018 में पूछे गए क्वेश्चन है। हम कंप्लीट बेयर एक्ट को डिस्कस नहीं करेंगे, हम डिस्कस करेंगे जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे उनको कि हमें उस आंसर में किस किस सेक्शन को लेते हुए हमें आंसर को अटेम्प्ट करना है। तो यहाँ जो हम फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं वो ये कि वो कौन से प्रोविजन है MPLRC 1959 में जो कि सर्विस लैंड के रिगार्डिंग दिए गए हैं। तो एमपी लैंड रेवेन्यू कोड में सर्विस लैंड से रिलेटेड प्रोविजंस हमें दिए गए हैं सेक्शन 183 में। यहाँ ये सेक्शन 183 में कहते हैं कि कोई भी पर्सन जिसने किसी लैंड को होल्ड किया हुआ है इस कंडीशन पे कि वो कोतवार की तरह अपनी सर्विसेज इस लैंड पे रेंडर करेंगे। अब कोतवार से रिलेटेड प्रोविजन हमें दिए गए हैं सेक्शन 230 और 231 में, उसे हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, हम मेनली डिस्कस करेंगे सर्विस लैंड से रिलेटेड प्रोविजन। तो यहाँ ये सेक्शन 183 के सबसेक्शन 1 में क्या कहते हैं कि एक पर्सन जिसने किसी लैंड को होल्ड किया हुआ है इस कंडीशन पे कि वो उस लैंड पे अपनी सर्विसेज देगा एज कोतवार और उसकी ये सर्विसेज सीज हो जाएंगी अगर वो इस लैंड को जो कि उसके पास दी गई थी कि वो अपनी कोतवार की जो सर्विसेज हैं वो उस पर प्रोवाइड करे, अगर वो कोतवार इस लैंड को डाइवर्ट कर देता है नॉन एग्रीकल्चर पर्पस के लिए तो फिर कोतवार एंटाइटल नहीं होगा इस लैंड को होल्ड करने के लिए। उसके साथ ही सेक्शन 183 के सबसेक्शन 2 में ये बात करते हैं कि कोतवार के पास राइट है सर्विस लैंड से रिलेटेड कि वो इस सर्विस लैंड को ना तो ट्रांसफर कर सकता है और ना ही ये सर्विस लैंड ट्रांसफरेबल है। मतलब कि कोतवाल जिसके पास ये सर्विस लैंड दी गई है वो इस लैंड को ना तो गिफ्ट कर सकता है, ना सेल कर सकता है, ना मोर्टगेज पर दे सकता है और ना ही सब लीज पर दे सकता है। पर सब लीज को ये और क्लियर करते हैं कि वो सब लीज पर दे सकता है पर एक साल से ज़्यादा नहीं दे सकता। मतलब कि एक कोतवार को राइट है सर्विस लैंड में कि वो अपने इस सर्विस लैंड को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, यानी कि वो अपने इस सर्विस लैंड को गिफ्ट, सेल, मोर्टगेज और सब लीज पर नहीं दे सकता, पर सब लीज पर दे सकता है सिर्फ एक साल तक, यानी एक साल से ज़्यादा सब लीज पर नहीं दे सकता। उसके बाद सेक्शन 183 के सबसेक्शन 3 में बात करते हैं कि अगर ये कोतवाल मर जाता है या फिर रिजाइन दे देता है अपनी इस पोजीशन से या फिर इसे लॉफुली डिसमिस कर दिया जाता है इसके इस ऑफिस से, तो उस केस में जो फिर सर्विस लैंड है वो पास हो जाएगी जो भी सक्सेसर होगा इस कोतवाल का उसके ऑफिस में उसके पास। I hope section 183 के जो तीन सबसेक्शन हैं ये क्लियर हो गए होंगे। इसको रिवाइज कर लेते हैं। ये कहते हैं कि सर्विस लैंड क्या है, एक ऐसा पर्सन जिसने लैंड को होल्ड किया हुआ है कि वो उस लैंड पे कोतवाल की सर्विस प्रोवाइड करेगा। पर अगर वो इस लैंड को नॉन एग्रीकल्चर पर्पज के लिए डाइवर्ट कर देता है तो उससे ये लैंड ले ली जाएगी। उसके साथ ही ये कहते हैं कि जो कोतवाल है उसका राइट है इस सब उसका राइट है इस सर्विस लैंड में कि वो इसे ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, पर सब लीज पर दे सकता है जो कि एक साल से ज़्यादा नहीं हो। उसके बाद सबसेक्शन थ्री में कहते हैं कि अगर ये कोतवाल मर जाता है, रिजाइन दे देता है या फिर डिसमिस हो जाता है, तो इस केस में जो ये सर्विस लैंड है ये पास हो जाएगी जो भी सक्सेसर होगा इसका ऑफिस में उसके पास। उसके बाद आते हैं सेक्शन 183 के सबसेक्शन 4 में। यहाँ ये सबसेक्शन 4 में कहते हैं कि कोतवाल को जो भी राइट्स दिए गए हैं इस सर्विस लैंड में, ये जो राइट हैं ये एग्जीक्यूशन में अटैच, एग्जीक्यूशन में सेल या फिर इन इस लैंड को मैनेज करने के लिए रिसीवर अपॉइंट नहीं हो सकता, जो कि सीपीसी में बताया गया है कि अगर एग्जीक्यूशन हो रही है तो किसी एक पर्सन की जो कि जजमेंट डेटर है, जो कि जजमेंट डेटर है उसकी प्रॉपर्टी अगर वो डिक्री को एग्जीक्यूट नहीं करता है तो उसकी प्रॉपर्टी अटैच सेल हो सकती है या फिर रिसीवर अपॉइंट हो सकता है। तो वो कहते हैं कि अगर कोतवाल के पास कोई भी राइट है सर्विस लैंड से रिलेटेड, उस पर सेक्शन 51 अप्लाई नहीं होगा, यानी कि वो लैंड ना अटैच होगी, ना सेल होगी, ना उसके लिए रिसीवर अपॉइंट होगा। मतलब यहाँ ये कहना क्या चाहते हैं कि मान लीजिए कोतवाल के अगेंस्ट कोई डिक्री पास हो गई, अब कोतवाल के पास कोई प्रॉपर्टी और है नहीं, पर इस कोतवाल के पास इस सर्विस लैंड के कुछ राइट्स हैं, तो अब इस डिक्री की एग्जीक्यूशन के लिए उसके ये राइट्स ना तो अटैच हो सकते हैं, ना ही ये प्रॉपर्टी सेल हो सकती है और ना ही इसके लिए रिसीवर अपॉइंट हो सकता है। उसके बाद सेक्शन 183 के सबसेक्शन 5 में ये बात करते हैं कि अगर ये कोतवाल जो सबसेक्शन 1 और 2 में बताया गया है कि अगर ये कोतवाल जो प्रॉपर्टी से दी गई है इसे नॉन एग्रीकल्चर पर्पस के लिए डाइवर्ट कर देता है या फिर इस लैंड को सेल, गिफ्ट या मोर्टगेज पर या सब लीज पर एक साल से ज़्यादा तक देता है, मतलब कि इसने कॉन्ट्रावेन किया है या अटेम्प्ट करे ऐसी चीज़ों का, क्या करने का, सबसेक्शन 1 और सबसेक्शन 2 को कॉन्ट्रावेन करने का या इसको अटेम्प्ट किया हो कॉन्ट्रावेन करने का, तो इस केस में क्या होगा, जो ये सर्विस लैंड है ये इससे वापस ले ली जाएगी और इससे ये सर्विस लैंड वापस लेने के जो ऑर्डर होंगे वो ऑर्डर करेंगे तहसीलदार। उसके बाद भी ये ऑर्डर कर दिए गए कि इससे ये प्रॉपर्टी वापस ले ली जाए, फिर भी ये कोतवाल खुद से इस प्रॉपर्टी के पोजेशन में है, इस लैंड के पोजेशन में है, या फिर कोतवाल ने किसी और पर्सन को ये लैंड दे दी और वो पर्सन इसके पोजेशन में है, तो इस केस में इन्हें इजेक्ट किया जा सकता है इस लैंड के पोजेशन से, और इजेक्ट के लिए जो प्रोविजंस अप्लाई होंगे वो होंगे सेक्शन 248 के। उसके बाद सेक्शन 186 के सबसेक्शन 6 में बात करते हैं कि अगर सर्विस लैंड किसी अर्बन एरिया में है या फिर सर्विस लैंड किसी ऐसे एरिया में है जिस पे डेवलपमेंट प्लान अप्रूव हो चुका है, या फिर सर्विस लैंड किसी ऐसे एरिया में है जो कि अर्बन एरिया से बाहर है, तो इस केस में स्टेट गवर्नमेंट इस सर्विस लैंड के ऑर्डर को सीज कर सकती है कि अब ये जो लैंड है ये सर्विस लैंड नहीं है। कौन कर सकती है? State government. और ये कब से होगा? जब भी वो अपने गैजेटेड नोटिफिकेशन में जो भी डेट लगा लेंगे तब से ये जो सर्विस लैंड है ये सीज हो सकती है। मतलब इन एरिया में जो सर्विस लैंड है उसको सीज कर सकती है स्टेट गवर्नमेंट कि अब ये लैंड जो कि पहले इन एरिया में सर्विस लैंड थी, आज की डेट से ये सर्विस लैंड नहीं रहेगी। उसके साथ ही कहते हैं कि अगर सर्विस लैंड इस एरिया में है तो तहसीलदार लैंड रिकॉर्ड्स में अगर कोई चेंजेस करना चाहते हैं जो कि ज़रूरी हैं तो वो चेंजेस कर सकते हैं। मतलब मतलब सेक्शन 183 के सबसेक्शन 4, 5 और 6 में क्या कहा गया है इसे रिवाइज कर लेते हैं। ये कहते हैं कि कोतवाल को जो ये सर्विस लैंड में राइट्स दिए गए हैं ये सेक्शन 51 ऑफ सीपीसी के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूशन में ना तो अटैच होंगे, ना सेल होंगे और ना ही इनके लिए रिसीवर अपॉइंट होगा। दूसरा ये कहते हैं कि अगर ये कोतवाल सबसेक्शन 1 और 2 को कॉन्ट्रावीन करता है, यानी कि इस प्रॉपर्टी को डाइवर्ट कर देता है नॉन एग्रीकल्चर पर्पस के लिए, या फिर इस लैंड को सेल, गिफ्ट या फिर मोर्टगेज पर दे देता है, या फिर एक साल से ज़्यादा सब लीज पर दे देता है, तो इस केस में इसके पास से जो ये सर्विस लैंड है वो वापस ले ली जाएगी और ये वापस लेने के ऑर्डर करेंगे तहसीलदार। वापस लेने के ऑर्डर आने के बाद भी ये कॉन्टिन्यूस लैंड के पोजेशन में है तो इन्हें इजेक्ट किया जा सकता है सेक्शन 248 के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग। उसके साथ अगर कोई सर्विस लैंड अर्बन एरिया में या फिर ऐसे एरिया में है जिसका डेवलपमेंट प्लान अप्रूव हो चुका है, या फिर सर्विस लैंड ऐसे एरिया में है जो कि अर्बन एरिया के बाहर है, तो इस केस में स्टेट गवर्नमेंट जिस डेट से चाहे इस सर्विस लैंड को सीज कर सकती है कि आज के बाद ये सर्विस लैंड, आज के बाद ये लैंड सर्विस लैंड नहीं है। और अगर इस सर्विस लैंड से रिलेटेड लैंड रिकॉर्ड में कोई चेंजेस करने हैं जो कि जरूरी चेंजेस हैं, तो ये चेंजेस करेगा तहसीलदार। यही बात की गई है सेक्शन 183 में। तो हमारा जो क्वेश्चन था कि MPLRC 1959 में सर्विस लैंड से रिलेटेड प्रोविजंस क्या दिए गए हैं इस कोड में, तो सर्विस लैंड से प्रोविजंस ये सभी थे जो कि हमने डिस्कस किए हैं। उसके बाद डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि एमपी जुडिशियल सर्विसेज में 2018 में मेंस में पूछा गया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है एमपी लैंड रेवेन्यू कोड में लैंड रिकॉर्ड से रिलेटेड एंट्री की प्रिजम्पशन और साथ ही अगर कोई लैंड रिकॉर्ड में करेक्शन करनी है किसी रॉन्ग या इनकरेक्ट एंट्री की, तो उसके प्रोविजन से रिलेटेड क्वेश्चन हमें पूछा गया था। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 115 जो कि डील करता है करेक्शन ऑफ रॉन्ग और incorrect entry in land record. यहाँ ये सेक्शन 115 के सबसेक्शन 1 में बात करते हैं कि सब डिविजनल ऑफिसर, अगर इस सब डिविजनल ऑफिसर को खुद से लगता है या फिर अगर एग्रीव्ड पर्सन ने एप्लीकेशन लगाई है एसडीओ के सामने, तो इंक्वायरी करने के बाद, इस एप्लीकेशन के बाद एसडीओ क्या करेंगे, इंक्वायरी करेंगे। इंक्वायरी करने के बाद जो भी रॉन्ग या इनकरेक्ट एंट्री है उसको ये करेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई अनऑथराइज्ड एंट्री हो गई है सेक्शन 114 के अकॉर्डिंग तो उसको भी ये करेक्ट कर सकते हैं। साथ ही जब ये करेक्शन की जाएंगी तो भू अधिकार पुस्तिका या फिर रिकॉर्ड्स ऑफ राइट में अगर कोई करेक्शन करनी है तो वो ये नहीं करेंगे, क्योंकि इन्होंने क्लियरली लिखा है कि एसडीओ खुद से या अगर एप्लीकेशन लगाई है तो वो इंक्वायरी करने के बाद करेक्शन कर सकते हैं रॉन्ग या इनकरेक्ट एंट्री की या फिर अनऑथराइज्ड एंट्री की। पर अगर कोई भू अधिकार पुस्तिका है उसे छोड़कर और रिकॉर्ड्स ऑफ राइट है उसे छोड़कर, साथ ही जब इस तरह की करेक्शन होगी तो उसे ऑथेंटिकेट करेंगे ये सब डिविजनल ऑफिसर। उसके साथ ही सेक्शन 115 के सबसेक्शन 1 में ये प्रोवाइजो ऐड करते हैं, जहां ये लिखते हैं कि अगर कोई एंट्री 5 साल पुरानी है तो वो तब तक करेक्ट नहीं की जाएगी जब तक कि रिटर्न में कलेक्टर से सैंक्शन ना ले लिया जाए। मतलब अगर कोई एंट्री 5 साल पुरानी है और उसको करेक्ट कराना है तो फिर कलेक्टर से रिटर्न में सैंक्शन लेना होगा। उसके साथ ही सेक्शन 115 के सबसेक्शन 2 में ये बात करते हैं कि सबसेक्शन 1 में जो बात करी है कि सब डिविजनल ऑफिसर इंक्वायरी करने के बाद करेक्शन कर सकते हैं, तो सबसेक्शन 2 में ये बात करते हैं कि सबसेक्शन 1 में तब तक ऑर्डर पास नहीं होगा जब तक कि तहसीलदार से एक रिटर्न रिपोर्ट एसडीओ नहीं मंगवा लेते और साथ ही जब तक जितनी भी पार्टीज हैं उन्हें सुने जाने का मौका नहीं दे देते। उसके साथ ही ये प्रोवाइजो ऐड करते हैं जहां ये लिखते हैं कि अगर इस करेक्शन में कहीं गवर्नमेंट इंटरेस्ट इन्वॉल्व है तो इस केस में एसडीओ जो है वो इस केस को सबमिट कर देंगे कलेक्टर के पास, और जब ये केस कलेक्टर के पास सबमिट हो जाएगा तो कलेक्टर इंक्वायरी करने के बाद जैसा मर्जी चाहे ऑर्डर पास कर सकते हैं। अब यहाँ ओवरऑल सेक्शन 115 में क्या था उसे डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ ये कहते हैं कि अगर किसी लैंड रिकॉर्ड में कोई करेक्शन करानी है तो वो एसडीओ करेंगे, इनके सामने चाहे तो ये खुद कर सकते हैं, चाहे तो जो पर्सन करवाना चाहता है वो एप्लीकेशन लगाए। अब एप्लीकेशन लगाने के बाद ये करेंगे इंक्वायरी, अगर इन्हें लगता है कि कोई रॉन्ग या इनकरेक्ट एंट्री है या फिर अनऑथराइज्ड एंट्री कर दी गई है सेक्शन 114 के अकॉर्डिंग तो फिर उसे ये करेक्ट कर देंगे, पर भू अधिकार पुस्तिका और रिकॉर्ड्स ऑफ राइट को करेक्ट नहीं करेंगे। और जब भी ये करेक्शन की जाएगी तो उसे ये ऑथेंटिकेट करेंगे, पर ये करेक्शन तब तक नहीं करेंगे जब तक कि ये एक रिटर्न रिपोर्ट तहसीलदार से ना मंगवा लें या फिर जितनी भी पार्टीज हैं उनको जब तक ये नहीं सुन लेते तब तक कोई भी ऑर्डर पास नहीं करेंगे। और अगर इस करेक्शन में कहीं पे भी गवर्नमेंट इंटरेस्ट इन्वॉल्व है तो इस केस में एसडीओ के पास, क्योंकि एसडीओ इस तरह की करेक्शन कर रहे हैं, एसडीओ के सामने एप्लीकेशन लगी है और एसडीओ ने देखा कोई गवर्नमेंट इंटरेस्ट इन्वॉल्व है तो ये सब डिविजनल ऑफिसर इस केस को सबमिट कर देंगे कलेक्टर के पास और कलेक्टर इंक्वायरी करके जैसा ऑर्डर वो पास करना चाहे पास कर सकते हैं।
ये था सेक्शन 115 जो कि डील करता था कि अगर लैंड रिकॉर्ड्स में कोई गलत या इनकरेक्ट एंट्री हो गई है तो उसकी करेक्शन किस तरह से होगी। उसके बाद डिस्कस करते हैं सेक्शन 117 जो कि डील करता है presumption as to entry in land record. यहाँ ये सेक्शन 117 में बात करते हैं कि लैंड रिकॉर्ड में अगर कोई एंट्री की गई है तो उस पर किस तरह की प्रिजम्पशन रेज की जाएगी। तो यहाँ ये सेक्शन 117 में क्लियरली लिखते हैं कि जो भी एंट्रीज की जाएंगी चैप्टर 9 में, यानी कि लैंड रिकॉर्ड्स वाले चैप्टर में जो भी एंट्रीज की जाएंगी उसे shall be presume to be correct, मतलब कि उसे हमेशा ही करेक्ट प्रिज्यूम किया जाएगा जब तक कि कोई और कॉन्ट्रेरी बात सामने नहीं आ जाती। तो ये दो प्रोविजन थे, यानी सेक्शन 115 और सेक्शन 117, जो कि हमारे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर होंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी।